जय हिंद दोस्तों, आज हम एक ही वीडियो में vargmul nikalna तथा ghanmul nikalna बताने वाले हैं, तो वीडियो पर अंत तक बने रहना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि आपको कैसे पता करना है कि कहाँ पर vargmul nikalna है और कहाँ पर ghanmul nikalna है आपको। तो जब ऐसे रूट बना है तो वहाँ पर आपको vargmul nikalna है, और जब ऐसे रूट बना है और यहाँ पर ऊपर छोटा सा तीन लिखा है तो उस वाले सवाल में आपको ghanmul nikalna है। तो इसका हमें vargmul nikalna है और इसका हमें ghanmul nikalna है। तो सात सौ चौरासी का हमें vargmul nikalna है। तो सबसे पहले हम सात सौ चौरासी के अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो चलिए अभाज्य गुणनखंड कर लेते हैं यहाँ पर। तो आपको ऐसे लाइन करनी है और ऐसे यहाँ से एक लाइन करनी है। उसके बाद आपको सबसे छोटी संख्या दो से इसमें भाग करना है। अगर दो से इसमें भाग लगेगा तो यहाँ पर लास्ट में चार है तो यहाँ पर दो से भाग लग जाएगा, क्योंकि ये सम संख्या है और सम संख्या में दो से भाग लग जाता है, तो यहाँ पर हम दो लिखेंगे। ठीक है, दो तिहाई छः, यहाँ से एक बचा, यहाँ अट्ठारह हो गया, दो नवा अट्ठारह, दो दूना चार, फिर लास्ट में दो आया है तो दो से भाग लगेगा तो दो हम यहाँ पर लिखेंगे। ठीक है, दो एक कम दो, यहाँ से एक बचा, यहाँ पर उन्नीस हुआ, दो नवा अट्ठारह, एक बचा बारह हुआ, दो छंग बारह। ठीक, फिर दो से भाग लगेगा तो जब तक आपको दो से भाग करना है, जब तक दो से भाग लगेगा तो दो से ही आपको भाग करना है। दो नवा अट्ठारह, यहाँ से एक बचा, यहाँ पर सोलह हो गया, दो अट्ठे हो जाएगा सोलह। ठीक, फिर यहाँ पर दो लिखा जाएगा, दो चौको आठ, यहाँ से एक बचा, यहाँ पर अट्ठारह हुआ, दो नवा अट्ठारह, उनचास आए, उनचास में सात से भाग लगता है तो यहाँ पर सात लिखा जाएगा, सात सत्ते उनचास, और यहाँ पर फिर सात लिखा जाएगा, सात एकम सात। तो आपको तब तक ऐसा करना है तब तक यहाँ पर लास्ट में एक ना आ जाए। तो यहाँ पर एक आ गया है। अब आपको ये जो साइड वाले मान है इसको गुणे में लिखना है। तो चलिए हम इसको गुणे में लिख लेते हैं। तो दो गुणे में है चार बार, दो गुणे में चार बार है यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक दो तीन चार बार दो है और सात गुणे में दो बार है, तो सात को गुणे में हम दो बार लिख लेंगे। अब यहाँ पर हम vargmul निकाल रहे हैं, तो vargmul में क्या होता है, दो दो का जोड़ा बनाया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम दो दो का जोड़ा बना लेंगे, जो सेम संख्या है ठीक उसी का आपको जोड़ा बनाना है। तो यहाँ पर हम दो दो का जोड़ा बना देंगे, जो एक जैसा नंबर है, एक जैसी संख्या है। तो चलिए दो दो का जोड़ा यहाँ पर हम बना लेते हैं। ठीक, जिसका जोड़ा बन गया है उसको आपको एक बार लिखना है, तो यहाँ पर दो एक बार हो जाएगा, यहाँ पर एक दो हो जाएगा और इसका एक सात हो जाएगा। ठीक है, अब जो संख्याएँ आई हैं इसका हमें गुणा कर देना है, तो ये गुणे में लिख देंगे हम। ठीक है, दो गुणे दो गुणे सात। अब इसका हम गुणा कर, करेंगे और वही हमारा vargmul हो जाएगा। तो चलिए गुणा कर लेते हैं। दो का दो से गुणा करने पर चार हो जाएगा और चार का सात से गुणा करेंगे तो चार सते हो जाएगा अट्ठाईस। ठीक है, तो अट्ठाईस सात सौ चौरासी का जो vargmul हमें निकालना था, तो सात सौ चौरासी का vargmul कितना आ गया है, अट्ठाईस से ही इसका फाइनल आंसर हो जाएगा। सत्रह सौ अट्ठाईस का हमें ghanmul nikalna है, क्योंकि यहाँ पर रूट के ऊपर तीन बना है तो इसका ghanmul nikalna है। तो सत्रह सौ अट्ठाईस के हम अभाज्य गुणनखंड सबसे पहले करेंगे। तो आपको यहाँ पर ऐसे एक लाइन ड्रा करनी है, और एक लाइन ऐसे आपको ड्रा करनी है। उसके बाद आपको इसके गुणनखंड करने हैं, अभाज्य गुणनखंड। तो यहाँ पर लास्ट में आठ लिखा है तो सम संख्या है तो दो से भाग लगेगा तो दो यहाँ पर हम लिखेंगे। दो आठे होता है सोलह, यहाँ से एक बचा यहाँ बारह हो गया, दो छंग बारह और दो चौको आठ, ठीक है। फिर दो से भाग लगेगा तो दो यहाँ पर हम लिखेंगे। जब तक आपको दो लिखना है यहाँ पर, जब तक दो से भाग लगेगा, ठीक है, तो यहाँ पर हम दो लिखेंगे। तो दो चौको आठ और दो तिहाई छः और दो दुन्ना चार, फिर दो यहाँ पर लिखा जाएगा, दो दुन्ना चार, दो एकम दो और यहाँ से एक बचा यहाँ बारह हो गया, दो छंग बारह, ठीक। फिर दो लिखा जाएगा, दो एकम दो, ठीक है, एक में दो से भाग नहीं लगेगा तो ना जाने का ज़ीरो हो जाएगा और सोलह हो जाएगा, दो अट्ठे सोलह हो जाएगा ये, ठीक है। फिर दो से भाग लग जाएगा क्योंकि लास्ट में आठ है, दो यहाँ पर लिखा जाएगा, जब तक सम संख्या आएगी तो आपको दो यहाँ पर लिखना है, ठीक है। यहाँ पर लास्ट में आठ है तो ये सम संख्या है तो दो यहाँ पर लिखा हमने, दो पंजे दस और दो चौको आठ, ठीक। फिर सम संख्या है दो लिखा जाएगा यहाँ पर, दो लिखा हमने, दो दूना चार, यहाँ से एक बचा, यहाँ चौदह हुआ, दो सते चौदह, ठीक है। अब ये सम संख्या नहीं है तो अब दो से भाग नहीं होगा, तो दो के बाद हम तीन से करते हैं तो सत्ताईस में तीन से भाग लग जाएगा तो यहाँ पर हम तीन लिखेंगे, तीन नवा सत्ताईस, फिर यहाँ पर तीन लिखा जाएगा, तीन त्रिका नौ, फिर तीन आया, फिर यहाँ पर तीन लिखा जाएगा, तीन एकम तीन, ठीक है। अब इस साइड वाले मान जो आए हैं इन सबको हम गुणे में लिखेंगे, तो चलिए हम गुणे में इन सभी को लिख लेते हैं, ठीक है। तो दो गुणे में कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो दो गुणे में हम छः बार लिखेंगे, दो गुणे में हम छः बार लिखेंगे, दो गुणे में हमने छः बार लिखा और तीन कितनी बार है, एक दो तीन, तो तीन को गुणे में हम तीन बार लिख देंगे, एक दो और तीन, ठीक है। हम यहाँ पर ghanmul निकाल रहे हैं तो ghanmul में क्या होता है, तीन तीन का जोड़ा बनता है, ठीक है। तो तीन तीन का हम जोड़ा बनाएंगे जो संख्या समान है, तो यहाँ पर हम तीन तीन का जोड़ा बना लेंगे, ठीक है। इस पर लाइन हो गई, तीन तीन का जोड़ा यहाँ पर बनेगा, इस पर का जोड़ा बन गया और लास्ट में तीन तीन बार है तो इसका जोड़ा बन गया। जिसका जोड़ा बन जाता है वो एक बार लिखा जाता है, तो यहाँ पर एक दो हो जाएगा, इसकी जगह पर एक दो हो जाएगा और इसकी जगह पर एक तीन हो जाएगा। जो मान हमारे ये आए हैं इनको हम गुणे में लिखेंगे और उनका गुणा करेंगे, वही ghanmul हो जाएगा। तो दो और यहाँ से कितना आ गया है दो और यहाँ से कितना आ गया है तीन, इसका हम गुणा कर लेंगे, यही हमारा ghanmul हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसका गुणा कर लेते हैं, दो का दो से गुणा करने पर चार हो जाएगा और चार का हम तीन से गुणा करेंगे तो चार तिहाई हो जाएगा बारह, चार तिहाई कितना हो जाएगा बारह। तो सत्रह सौ अट्ठाईस का हमें ghanmul निकालना था, तो सत्रह सौ अट्ठाईस का ghanmul कितना आ गया है बारह, तो बारह ही इसका फाइनल आंसर हो जाएगा। इसी तरह आप भी vargmul तथा ghanmul बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। I hope video आपके समझ में आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखने के लिए thanks, मिलते हैं अगले वीडियो में।